ऐसे Magicians जिनका Magic Live Show के दौरान फ्लॉप हो गया सबसे पहले Poland के एक Magic Show में Magician चार पेपर बैग लेता है और एक बैग में नुकीला चाकू रख देता है इसके बाद Magician उन सभी बैग को सफल कर देता है और फिर वो अपना हाथ एक पेपर बैग के उपर मारता है जो कि खाली होता है इसके बाद वो अपने पास खड़ी Lady Host का हाथ दुसरे पेपर बैग पर मारता है इसके बाद क्या होता है आप खुद ही देख लो Next, Christian Johnson नाम की एक Magician 2009 में Live Magic Show को परफॉर्म कर रही थी जिसमें उन्हें एक पानी के टैंकर में अपने हाथ पैर पर लगे चैन को खोल कर पानी से बाहर आना था वो अपने हाथ और पैर पर लगे चैन को खोल लेती है पर टैंकर के ढखकन पर लगे लोग को खोलने से पहले ही वो पानी में बेहोश हो जाती है और फिर लॉक खोल के उन्हें पानी से बाहर निकाला जाता है नेक्स्ट जापान की एक मैजिशियन को शो के दोरान एक बॉक्स में बैठना था जिसके बाद उसमें कई तलवारे डाली जाती सब कुछ सही चल रहा था लेकिन अचनक आडियन्स को बॉक्स पर कुछ दिखाई देता है और सभी को लगता है कि एक तलवार बॉक्स को फार कर बाहर आ चुकी है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता और मैजिशियन बॉक्स से सही सलामत बाहर आ जाती है इसका मतलब बनाया तुमको